हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल bharatmajumdar में। तो दोस्तों आज का टॉपिक क्या है ये तो आपको मालूम ही है, थंबनेल तो आपने देख ही लिया है, फिर भी मैं बताता हूँ दोस्तों। आज का टॉपिक है kirana dukan mein hone wali पांच pareshaniyan. ऐसी कौन सी पांच problem है जो kirana store में लगभग सभी को होती है और कम से कम नए दुकानदार को तो होती है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों माँ की कसम देने वालों को तो सब सब्सक्राइब करते हैं। देखते हैं आज मुझे कौन कौन सब्सक्राइब कर रहा है, मैं माँ की कसम नहीं दे रहा हूँ। चलिए दोस्तों फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो मेरा पहला पॉइंट है वो है टाइमिंग। जी हाँ दोस्तों, टाइमिंग। इसमें क्या होता है दोस्तों, आपको सुबह लोगों के उठने से पहले दुकान खोलनी पड़ती है और रात में क्लोजिंग करनी पड़ती है दस बजे तक, साढ़े दस, ग्यारह, ग्यारह बजे तक, जिसके कारण दोस्तों बहुत सारे लोगों को problem होती है क्योंकि हैबिचुअल नहीं होती, इतनी हैबिट नहीं होती इतनी देर तक बैठने की। तो दोस्तों ये तो पहला कारण था दोस्तों। दूसरा कारण यह है दोस्तों कि स्टॉक इन्वेंट्री मैनेजमेंट नहीं हो पाता, यानी कि कितना स्टॉक लेना है, कितना रखना है, नहीं रखना है, इन सब चीज़ों में बहुत ज़्यादा problem होती है। कम से कम नए दुकानदार को तो होती है, बाद में आपको धीरे धीरे हैबिट हो जाती है, आपको पता लग जाता है, लेकिन स्टार्टिंग में दोस्तों ये problem तो रहती ही है। तीसरा है दोस्तों उधार। kirana store का काम ऐसा काम है जहां आप कितनी भी कोशिश करो उधार तो जाएगा ही जाएगा, और ज़्यादातर अपने जो होते हैं जानकार, रिश्तेदार, इन्हीं लोगों में ज़्यादा जाता है दोस्तों। फिर धीरे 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 आप इस चीज़ के हैबिचुअल हो जाते हो और उधार में हमेशा पैसा मरता है। आप कितना भी कर लो आपका कुछ ना कुछ पैसा उधार में जाता ही है, लेकिन दुकान चलाने के लिए उधार भी ज़रूरी होता है दोस्तों, करना पड़ता है। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट है चौथा ऑप्शन, वो है रैट्स यानी चूहें। जी हाँ दोस्तों, kirana store में चूहें जो है बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं दोस्तों। वो प्रोडक्ट को काट देते हैं, चाहे वो पाँच रुपए की चीज़ हो या पाँच सौ रुपये की चीज़ हो, चूहों को इससे कोई मतलब नहीं है, वो काट देते हैं और कटे हुए फटे हुए पीसों को कस्टमर नहीं लेना चाहता, तो मोस्टली ये नुकसान ही होता है दोस्तों। इसके अलावा जो नेक्स्ट फाइव ऑप्शन है दोस्तों, चीज़ों का ख़राब हो जाना सामान का, जैसे कि बेसन हो गया, दाल हो गई, चने की सूजी हो गई। दोस्तों ये इन चीज़ों में बहुत जल्दी कीड़े लग जाते हैं, ये चीज़ ख़राब हो जाती है। तो जो पुराना दुकानदार है उसे पता है मेरा कितना स्टॉक आता है, कितना स्टॉक रखना चाहिए मुझे, जो निकल जाएगा तो मैं नया स्टॉक मंगाऊंगा, उनको अंदाज़ा हो जाता है। लेकिन नए दुकानदार को अंदाज़ा नहीं होता तो उनका नुकसान होता है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों वैसे तो मैं पाँच ही बता रहा था, लेकिन ये छठा है चींटियाँ। जी हाँ दोस्तों, जो मीठी चीज़ें होती हैं और कुछ टॉफ़ियों के ढक्कन लूज़ होते हैं जिनके अंदर पैकिंग अच्छी नहीं होती टॉफ़ियों की, तो दोस्तों उनके अंदर चींटियाँ घुस जाती है, बारीक बारीक नन्ही नन्ही चींटियाँ। तो दोस्तों इस तरह की और जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much दोस्तों।